Hello friends, welcome back to our channel. आज हम French ऑथर Alphonse Daudet की लिखी हुई कहानी The Last Lesson की समरी हिंदी में सीखेंगे। सबसे पहले हम कहानी की सेटिंग के बारे में जानते हैं। ये कहानी France के एक शहर अल्सास में घटती है। ये कहानी फ्रैंको प्रशियन वॉर के दौरान की है, जो कि 1870 और 71 के बीच में लड़ी गई थी। अब इस वॉर के बारे में थोड़ा सा और जान लेते हैं ताकि हमें कहानी अच्छे से समझ आ जाए। इस लड़ाई में France प्रशिया से हार गया था। उस समय जर्मनी, पोलैंड और ऑस्ट्रिया का कुछ पार्ट प्रशिया का हिस्सा थे। कहानी में दिखाया गया है कि France के दो सिटीज अल्सास और लोरेन दोनों ही प्रशियन कंट्रोल में आ गए थे। अब कहानी के main characters के बारे में जानते हैं। कहानी में main character है France, जो कि एक स्कूल बॉय है, और कहानी का की इवेंट है last French lesson. The Last Lesson एक सैड स्टोरी है। ये स्टोरी हमें दिखाती है कि किस तरह से France के दो शहर अल्सास और लोरेन जब लड़ाई में प्रशिया के कंट्रोल में आ जाते हैं तो इन दोनों शहरों में एजुकेशन और कल्चर के ऊपर क्या असर पड़ता है। ये कहानी हम France एक यंग बॉय के नज़रिए से देखते हैं जो कि अल्सास में स्कूल अटेंड करता है। चलिए फ्रेंड्स, अब कहानी शुरू करते हैं। France की इस दिन की शुरुआत थोड़े डर से होती है क्योंकि उसने अपने French teacher M Hamel का दिया हुआ टेस्ट प्रिपेयर नहीं किया था। फ्रेंड्स, ये टेस्ट ग्रामर लेसन पार्टिसिपल्स के ऊपर था। उस दिन वेदर भी बहुत अच्छा है और France का मन है कि वह स्कूल को स्किप कर दे। वह नोटिस करता है कि बर्ड्स चहचहा रही हैं और प्रशियन सोल्जर्स अपनी परेड कर रहे हैं। इन सभी डिस्ट्रैक्शंस के बावजूद France डिसाइड करता है कि वह स्कूल जाएगा। स्कूल के रास्ते में France टाउन हॉल को क्रॉस करता है, जहां पर एक भीड़ जमा है जो बुलेटिन बोर्ड पे नोटिस पढ़ रही है। France याद करता है कि पिछले दो साल से इस बुलेटिन बोर्ड पे अक्सर बुरी खबर ही आती थी। या तो हारी हुई लड़ाई के बारे में नोटिस होता था या प्रशियन गवर्नमेंट की कोई ना कोई नई कमांड होती थी। France लेट हो रहा है, इसलिए वह नोटिस बिना पढ़े ही आगे चला जाता है। France को स्कूल की तरफ भागते देख ब्लैकस्मिथ उसे कहता है कि जल्दबाजी की ज़रूरत नहीं है, पर France सोचता है कि ब्लैकस्मिथ मजाक कर रहा है। France हांफते हुए स्कूल पहुंचता है स्कूल में इतनी शांति देखकर वह हैरान हो जाता है, क्योंकि अक्सर स्कूल में बहुत शोर मच रहा होता है। Franz अपने क्लासरूम में बिना किसी के नोटिस में आए घुसने की कोशिश करता है। वह क्लासरूम में जब एंटर करता है तो वह हैरान हो जाता है कि विलेज के बुज़ुर्ग चुपचाप से क्लास की बैक सीट्स पर बैठे हैं। French teacher एम हमल अपने फाइनेस्ट क्लोथ्स में ड्रेस्ड हैं, जो वो स्पेशल ओकेजन्स के लिए रखा करते थे। teacher Franz को अपनी सीट पर बैठने के लिए कहते हैं। Franz को पता चलता है कि आज French का The Last Lesson होगा, क्योंकि जर्मनी ने ऑर्डर दिया है कि अल्सास और लॉरेन के schools में अब से जर्मन पढ़ाई जाएगी और जर्मन का नया teacher कल से आ जाएगा। teacher की इस अनाउंसमेंट से Franz को शॉक लगता है। उसे पछतावा होता है कि उसने अपने French के लेसन्स पर ध्यान नहीं दिया। वो ये भी रियलाइज़ करता है कि French language उसे बहुत पसंद है। जो French किताबें उसे भार लगती थी, अब उसे अपने दोस्त लगने लगी थी। एम हमल की स्पीच से क्लास में बैठे सभी बुज़ुर्ग, बच्चे और Franz को उदासी और पछतावा दोनों महसूस होते हैं। सभी लोग एम हमल की 40 साल की डेडिकेशन को अप्रिशिएट करते हैं। एम हमल एक बहुत ही इमोशनल लेक्चर देते हैं, जिसमें वे French language की ब्यूटी और इम्पोर्टेंस पर ज़ोर देते हैं। वे ये भी बच्चों से अपील करते हैं कि अपनी मातृभाषा को प्रिजर्व करना कितना ज़रूरी है। वे कहते हैं कि अल्सास के लोगों ने हमेशा लैंग्वेज और एजुकेशन को निग्लेक्ट किया है। वह अपने कामों में ज़्यादा बिज़ी रहते थे। एम हमल को अपनी गलती का भी एहसास होता है, क्योंकि वह याद करते हैं कि कभी-कभी वो स्टूडेंट्स को छुट्टी दे देते थे या कभी अपने पौधों को पानी देने भेज दिया करते थे। teacher आगे अपने लेक्चर में राइटिंग प्रैक्टिस कराते हैं। वे सभी को नई कॉपीज बांटते हैं जिसके ऊपर Franz अल्साजे लिखा हुआ है। क्लास का पूरा एटमॉस्फेयर बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाता है। French सीखने के लिए बच्चों और बुजुर्ग दोनों में उत्साह दिखता है। रशियन सोल्जर्स की परेड की आवाज़, ट्रम्पेट्स की आवाज़ और चर्च क्लॉक की बारह बजने की आवाज़ क्लास की गंभीरता के माहौल को और बढ़ा देती है। लेक्चर के आखिर में एम हमल ब्लैक बोर्ड पे एक फ्रेज लिखते हैं, वीव ला France, जिसका मतलब है लॉन्ग लिव Franz. इस फ्रेज से एम हमल अपने देश प्रेम को एक्सप्रेस करते हैं। फ्रेंड्स, ये स्टोरी हाईलाइट करती है कि पॉलिटिकल चेंजेस के कारण पर्सनल और कल्चरल आइडेंटिटी में क्या फ़र्क पड़ता है। ये कहानी हमें ये भी सिखाती है कि किस तरह से हमें अपनी भाषा और विरासत की वैल्यू करनी चाहिए और उसे प्रोटेक्ट भी करना चाहिए। ये कहानी आज भी रेलेवेंट है क्योंकि ये हमें सिखाती है कि एजुकेशन की पावर क्या है।
और किस तरह से हमें अपनी सभ्यता को प्रिजर्व करके रखना चाहिए। इस कहानी से हम ये भी सीखते हैं कि किस तरह से हमें अपने देश पर गर्व होना चाहिए और अपनी नेशनल आइडेंटिटी पर भी मान होना चाहिए। फ्रेंड्स, एक नज़र हम कैरेक्टर्स के ऊपर भी डाल लें। Franz एक यंग केयरफ्री लड़का है जो कि पढ़ाई में ज़्यादा ध्यान नहीं देता, लेकिन ग्रेजुअली वो ये रियलाइज़ करता है कि उसकी सभ्यता, उसकी विरासत की क्या इम्पोर्टेंस है। एम हमल एक बहुत ही डेडिकेटेड teacher हैं। उनका कैरेक्टर हमें दर्शाता है कि अपनी सभ्यता, अपनी विरासत को खोना क्या होता है। Thank you friends for watching. Keep watching, keep learning and don't forget to press the bell icon.